हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग शेयर करेंगे Geography की booklist जो pdf में आपको मिल जाएगा, और Geography का अभी Geography को कैसे अप्रोच करें या कैसे तैयारी स्टार्ट करें उसको, क्योंकि बहुत सारे न्यू कमर हैं, उनको दिक्कत हो रही है, क्योंकि एसएससी रेलवे में खूब तुक्का लगाया है और यहाँ पे क्वालिफाई कर रहे हैं, उन लोगों को दिक्कत हो रही है। तो जिनको भी प्रॉब्लम हो रही है, किताब मैं मिनिमम booklist जो ज़रूरी है वो मैं भी बता दे रहा हूँ, इंग्लिश हिंदी दोनों में आपको मिल जाएगा और pdf में आप लोग ले लीजिएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और अभी इसमें Geography में कैसे आगे बढ़े उसको देखेंगे, एक एक करके दो दिनों के अंदर सारे ऑप्शनल पेपर आपके सामने आ जाएगा। पहला Geography, भूगोल। पहला आपको यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है। अच्छा, इसको ध्यान रखना कि पहले दो पेपर में था, अब आपका ऑप्शनल पेपर एक में सिमट गया है। एक को पार्ट वन कहेंगे और पार्ट वन के अंदर फिर सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, और एक को पार्ट टू कहेंगे। जो पेपर टू था अब वो फर्स्ट पेपर का सेकंड सेक्शन हो गया है, तो थोड़ा आसान हो गया है आपका एग्जाम पहले से। अब आप प्रेडिक्ट करना आपके लिए थोड़ा इजी हो गया है, क्योंकि पहले क्वेश्चंस पूछने के ज़्यादा स्कोप था, अब उतना ज़्यादा नहीं रहा। चलिए यहाँ पे देखते हैं भू आकृतिक विज्ञान। इसके अंदर आपसे क्या पूछा जाएगा? इसके अंदर फिजिकल Geography, यानी आपका जो पहला है ना, यहाँ पे सीधा लिखा हुआ है देखिए, भौतिक भूगोल। तो ये जो फर्स्ट सेक्शन है ये फिजिकल Geography से रिलेटेड है। यहाँ पे खुल्लर साहब की किताब आपको बहुत काम आएगी। अब इसके अंदर प्लेट टेक्टोनिक्स यानी प्लेट विवर्तनिकी, वोल्केनो, डेविस और पेंक आता ही रहता है। डेविस और पेंक से रिलेटेड सवाल आता ही रहता है अपरदन चक्र का। उसके बाद अलग-अलग तरह की भू आकृति, भूपटल का उद्गम कैसे हुआ, बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छे तरीके से खुल्लर की किताब में लिखा हुआ है, आप उसको पढ़ सकते हैं, जिसे लियोंग की किताब में है। इसके बाद जलवायु विज्ञान यानी क्लाइमेट की अगर बात करें तो हमारा एटमॉस्फेयर वायुमंडल क्या है, उसकी रचना कैसी है, किस तरह का एयर मास होता है यानी वायु राशि होती है, वाताग्र यानी फ्रंट का निर्माण कैसे होता है, चक्रवात क्या होता है, कोपेन के द्वारा, थार्नविट के द्वारा जो जलवायु वर्गीकरण किया गया है उसको एक्सप्लेन करना है, जल चक्र, भूतल जल, जल वैज्ञानिक चक्र यानी वाटर साइकिल क्या होता है, इससे रिलेटेड चीजें हैं। सबसे रिलेटेड एक एक दो दो टॉपिक लिख के, माने दो दो क्वेश्चन, दो टाइप के क्वेश्चंस बना के और उसको एक बार डील कर लीजिए रूम के अंदर, अधिकांश सवाल आ जाएंगे। और प्रीवियस ईयर पहले देखना। फिर मिट्टी की बात की जा रही है तो मिट्टी की वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन, सवाना, मानसून इसमें कैसी होती है, यानी वनस्पति की बात की जा रही है, वेजिटेशन की और सॉइल की बात की जा रही है। अच्छा, यहाँ पे फ़िज़िकल Geography में आप जो भी पढ़ेंगे वो आपको इंडियन Geography में भी काम आएगा। इंडियन फिजिकल Geography में कॉन्सेप्ट यही रहेगा, चीजें थोड़ी सी बदलेगी। उसके बाद महासागरीय विज्ञान यानी ओशन का जो सरफेस है उसके बारे में पूछा जाएगा, सैलिनिटी लवणता क्या होती है, ओशन करंट कैसे चलता है, ज्वार टाइड के बारे में, समुद्री निक्षेप, मूंगा चट्टान, इस तरह से सवाल जो हैं वो आपको ओशन ओशनोग्राफी में पूछा जाएगा। उसके बाद इकोलॉजी, पारिस्थितिकी तंत्र। अब इकोलॉजी की संकल्पना पारिस्थितिकी तंत्र पे मनुष्य का क्या संघात है विश्व की। अच्छा, ये सेक्शन को आप छोड़ भी सकते हैं, इसको आप छोड़ सकते हैं, कोई बड़ा इशू नहीं है। इसको छोड़ के भी आगे बढ़ेंगे तब भी आपका काम हो जाएगा। तो ये हुआ पारिस्थितिकी से रिलेटेड। उसके बाद सेकेंड सेक्शन इसका क्या है, इकोनॉमिकल Geography. यहाँ से अगर अच्छे से आंसर लिखोगे, ह्यूमन Geography अच्छे से लिखेंगे तो अच्छा स्कोर आएगा। फिजिकल Geography में कहीं ना कहीं एवरेज होगा, लेकिन यहाँ पे आपका स्कोर बढ़िया दिखेगा। अब ये जो सेक्शन है आपको, यहाँ पे आप अलग-अलग जो ज्योग्राफिकल थिंकर हैं इससे, इसके बारे में आपको पढ़ना है। यहाँ पे लिखा हुआ है भौगोलिक चिंतन का विकास, यूरोपीय या ब्रिटिश भूगोलविदों का योगदान, नियतिवाद, संभववाद, तो इस तरह के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे मानव भूगोल की बात करें तो किस तरह से मानव, मानव की प्रजाति, एंथ्रोपोलॉजी थोड़ी सी, Geography एक कमाल का सब्जेक्ट है जो अलग-अलग सब्जेक्ट को समेटे हुए। तो, तो मानव प्रजाति का कैसे डेवलपमेंट होता है, उसका कैसे कल्चरल डेवलपमेंट होता है, अलग-अलग इनका जो परिमंडल है उसके बारे में, वर्ल्ड में जो जनसंख्या का डिस्ट्रीब्यूशन है उसका आधार क्या है, वर्ल्ड में जो पॉपुलेशन को अलग-अलग तरह की समस्या, जनसंख्या, जनसांख्यिकी संक्रमण कहीं ज्यादा कहीं कम, ऐसा क्यों है, तो इस तरह से रिलेटेड ह्यूमन Geography से माजिद हुसैन की किताब इसमें अच्छा काम आएगी आपको। बस्ती भूगोल, यानी कोई भी टाउन बसता है, कोई भी नगर बसता है, तो उसके अंदर का जो कॉन्सेप्ट है, नगर कैसे बनता है, नगर के आसपास के जो गांव है उससे नगर का इंटरेक्शन क्या होता है, यानी जो उसको सीमांत नगर कहते हैं, नगरों की आंतरिक संरचना, किस तरह के नगर की समस्या है, वर्ल्ड में जो नगर वृद्धि हो रही है उसमें क्या-क्या समस्या फेस करना होता है, यानी यहाँ ये अप्लाइड पोर्शन है, ध्यान रखिएगा। ये मानव भूगोल और बस्ती भूगोल में कुछ कॉन्सेप्ट के साथ अप्लाइड भी है। राजनीतिक भूगोल, और यहाँ पे आपको करंट के एग्जाम्पल डालने हैं। करंट से अगर इसको रिलेट करके लिखेंगे, क्योंकि फिजिकल Geography में आपका स्कोप कम है, कुछ एग्जाम्पल दे सकते हैं करंट के, लेकिन यहाँ पे अगर करंट को, को जोड़ कर लिखते हैं तो स्कोर बहुत अच्छा आएगा। राजनीतिक भूगोल की बात करें तो राष्ट्र और राज्य की संकल्पना, वही बफर क्षेत्र क्या होता है, केंद्र स्थल उपांत क्या होता है, संघवाद क्या है, तो यहाँ से भी आप स्किप कर सकते हैं, सवाल यहाँ पे छोड़ सकते हैं इसको, लेकिन इकोनॉमिकल Geography, आर्थिक भूगोल को आपको नहीं छोड़ना है। विश्व का आर्थिक विकास, मापन और समस्याएं, संसाधन की संकल्पना, विश्व का जो भी रिसोर्सेज है उसका वितरण और उस रिसोर्सेज से संबंधित समस्या, विश्व में ऊर्जा संकट, वर्ल्ड में जो एग्रीकल्चर का पैटर्न है वो पैटर्न कहाँ पे कैसे एग्रीकल्चर, उससे रिलेटेड समस्या, वर्ल्ड में जो इंडस्ट्री है वो कहाँ और कैसे इंडस्ट्री एस्टेब्लिश की है, क्यों की है, तो ये सारे सवाल यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे। तो ये तो हो गया सेक्शन पार्ट वन का सेक्शन ए एंड बी। तो ये वर्ल्ड Geography से जुड़ा हुआ है, यहाँ पे सवाल आपसे वर्ल्ड Geography से पूछा जाएगा और जो सवाल होगा वो अधिकांशतः फिजिकल Geography फर्स्ट पार्ट है, दूसरा ह्यूमन एंड इकोनॉमिकल Geography है, लेकिन यहाँ थ्योरी पोर्शन कुछ ज़्यादा ही रहेगा। अब भारत में आएंगे, मैंने पहले ही बोला है फिजिकल Geography अगर आप वर्ल्ड का तैयार कर रहे हैं तो आपका भी तैयार हो जाएगा। सिर्फ भारतीय कॉन्टेक्स्ट में उसको देखना है और बैठा देना है। देखो सिर्फ रिपीटेशन है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ भारतीय कंटेंट आपके पास होना चाहिए। सेकेंड पेपर तैयार करना मुश्किल नहीं है। जैसे भू वैज्ञानिक इतिहास, भू आकृति, भारतीय मानसून, अब मानसून अलग हो गया, उसको एक बार पढ़ना है, लेकिन स्ट्रक्चर किस तरह से होता है, ड्रेनेज सिस्टम, अपवाह तंत्र क्या है, ये आप आराम से यहां से कर लेंगे फिजिकल Geography में। यहाँ की मिट्टी, यहाँ का वनस्पति, अब मिट्टी किस तरह से डिटरमाइन होता है या वेजिटेशन का क्या क्राइटेरिया है, वो वर्ल्ड में भी वही होगा, इंडिया में भी वही होगा। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में उसको दिखा देना है। मानवीय पहलू की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे ट्राइब्स रहते हैं, वर्ल्ड में भी बहुत सारे ट्राइब्स हैं। जनसंख्या वितरण वर्ल्ड में जिस तरीके से होता है इंडिया में भी होगा, थोड़ा सा अलग हो जाएगा। यहाँ भी कहाँ पे कितनी जनसंख्या रह रही है, उनसे रिलेटेड समस्याएं, तो ऑन एन एवरेज कुछ फैक्ट्स वहां से निकाल के इंडिया के साथ लगा दीजिए, आपका इंडिया का पोर्शन तैयार हो जाएगा। यहाँ भी संसाधन की बात है, इकोनॉमिकल Geography की बात करते हैं। अब जो भी यहाँ पे खनिज है, जलीय संसाधन है, समुद्री संसाधन है, सब। एग्रीकल्चर किस तरह से यहाँ पे इरिगेशन, सिंचाई होती है, फसलों की डेंसिटी कितनी है, ग्रीन रेवोल्यूशन आया था उसके कारण लैंड में क्या क्या दिक्कतें हुई, क्या फायदा हुआ, अब फिर आगे क्या क्या रणनीति है। इसके अलावा जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे एग्रीकल्चर, सोशल, सामाजिक वानिकी, घरेलू उद्योग, पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री, इन सबसे रिलेटेड। फिर इंडस्ट्री, अब इंडस्ट्री का स्थानीय कारक, स्थानीय कारक जो आप वेबर का या किसी और का पढ़ोगे वो यहाँ पर भी आपको काम आएगा। Agriculture based, forest goods based industry जो है, औद्योगिक संकुल क्या होता है, औद्योगिकरण क्या होता है, तो ये आसान है, यहाँ पे मुश्किल नहीं है। परिवहन और व्यापार, जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन है, railway, road, airways, water pipeline, इनके बारे में बताना है। इंटरनेशनल नेशनल जो संपर्क है वो बताना है। बस्ती, तो यहाँ भी ग्रामीण बस्ती कैसा है, भारत में नगरीय बस्ती का क्या फीचर है, यहाँ पर भी नगर और गांव के बीच में जो डिफरेंस है उसको इंटरेक्शन, इंटरेक्शन जो है उसको दिखाना है। नगरीय आवास, राष्ट्रीय नगरीकरण नीति जो सरकारी कोई पॉलिसी है उसके बारे में बताना है। उसके बाद <clears throat> क्षेत्रीय विकास और आयोजन, भारत की पंचवर्षीय योजना, बहुस्तरीय आयोजन, राज्य, जिला और प्रखंड स्तरीय आयोजन, ये सब किया गया है। राजनीतिक पहलू की बात करें तो पॉलिटिकल समस्या क्या है, राज्य का पुनर्गठन किया गया तो वहां पे क्या समस्याएं आ गई, इंटरनेशनल सीमा जो हमारा अलग अलग कंट्री से लगता है उसके साथ अभी क्या चल रहा है, किसके साथ फ्रेंडली है, कौन दुश्मन दुश्मन है, क्या लेटेस्ट अपडेट है, वो आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। इसके अलावा यहाँ पे प्राकृतिक वनस्पति, मिट्टी, वन, जलवायु जो हमारे यहाँ प्रमुख खनिज हैं, सूखा बाढ़ जो बिहार, जो भारत की विशेषता है, इंक्लूडिंग बिहार को भी ऐड कर लीजिए।
अलग अलग इंडस अलग अलग खनिज पर आधारित जो उद्योग है, बिहार में नगरीकरण का क्या प्रारूप है, बिहार में जनसंख्या का क्या प्रारूप है, बिहार में ट्राइबल पॉपुलेशन से रिलेटेड क्या समस्या है। एक्चुअली 2000 के पहले का सवाल इस तरह से पूछा जाता था, तो ये भी आप यहाँ पे इसको तैयार कर लीजिएगा बिहार के भूगोल के अंतर्गत। यानी जो भारत की Geography जो पढ़ेंगे उसी तरह के कंटेंट बिहार के अकॉर्डिंग भी आपको तैयार कर लेना है। बस एक बार फिर से मैं कह रहा हूं कि पार्ट वन जब आप तैयार कर रहे होंगे, यहीं के सारे कॉन्सेप्ट 90% कॉन्सेप्ट आपको <coughs> बिहार और भारत में लगेंगे। कुछ जो इनकी स्पेशल खासियत है उसको साथ में ऐड कर दीजिएगा, आपकी तैयारी आसान भी हो जाएगी और पूरी भी हो जाएगी। अब रहा booklist. देखिए booklist के लिए फिजिकल Geography तो आप फिजिकल Geography मेरे हिसाब से आपको सविंदर सिंह का ले लेना चाहिए, अच्छी किताब है, ठीक है। नहीं तो आप माजिद हुसैन भी ले सकते हैं। माजिद हुसैन सविंदर सिंह से पतली किताब है, अच्छे से उसमें भी लिखा हुआ है। कोई भी आपको जो अच्छा लगता है आप ले सकते हैं। इन्वायरमेंटल पर्यावरण के लिए आपको लेना पड़ेगा एक किताब, तो सविंदर सिंह की किताब आप प्रेफर कर सकते हैं, अच्छी किताब है। उसके बाद फिजिकल Geography और ह्यूमन Geography दोनों को मिला के किताब है जीसी लियोंग का। मुझे सिर्फ एक कंफ्यूजन है कि ये हिंदी में शायद, शायद अवेलेबल नहीं होगी, इंग्लिश में ही होगी। तो खैर, तो हिंदी के लिए तो आप सविंदर सिंह ले ही लेंगे और एनवायरमेंटल के लिए भी सविंदर सिंह ले लेंगे, लेकिन जो इंग्लिश वाले हैं वो इसको जरूर लें, हिंदी में मिलता है एक बार पता कर लेना। Physical geography made simple Rupa publication का है, अच्छी किताब है। इवोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिकल थॉट ये एक ले लीजिएगा, माजिद हुसैन की, लिखने में आसानी होगा आपको आंसर। उसके बाद ह्यूमन Geography माजिद हुसैन अच्छी किताब है, ले लीजिए। जिनको भी ओरिएंट स्टूडेंट एटलस लेना हो या ओरिएंट ब्लैक स्वान एटलस लेना हो वो ले सकते हैं। हिंदी में जिनको लेना है वो ऑक्सफोर्ड का ही लेंगे, इंग्लिश में जिसको लेना है वो ब्लैक स्वान की तरफ जा सकते हैं, चाहे जिनके पास है ऑलरेडी उनको चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो ये सेक्शन फर्स्ट हुआ। <clears throat> सेक्शन बी मैंने बोला जो ऊपर का किताब आपने लिया है वो इंडिया में भी काम आ जाएगा। सेक्शन बी की बात करें तो Geography of India Gopal Singh या माजिद हुसैन, जिसके लेना है ले लीजिए। कॉम्प्रिहेंसिव Geography खुल्लर, तो एक खुल्लर के ले लीजिए, एक माजिद हुसैन की किताब ले लीजिए। और रीजनल प्लानिंग जो यहाँ का है, गांव की बस्ती, पॉपुलेशन, इन सबको लेकर, तो चांद पूरी, चांद या पूरी और महेश चंद, इनमें से किसी एक की किताब आप ले लीजिए। बाकी जो नोट्स आपके पास है उसको हेल्प लीजिए। एक अच्छा आंसर घर के अंदर बैठ के तैयार कीजिए, Geography का जो इशू है वो समाप्त हो जाएगा और एक अच्छा आंसर आप तैयार कर लेंगे। तो यही रहा। फिर इसी तरह से सारे सब्जेक्ट को हम लोग डिफाइन करते हुए आगे बढ़ेंगे।